पंजाबी ओडियोग सुन रहे सारे सरोत्यानू फते अजगादिहां जी वाहिगुर्ची का खालसा वाहिगुर्ची की फते शुरुकादिहां पाग चौथा वड़ा कलू कारा लुटेरा लुट मार करके कदे राज़दा नहीं अते ना ही अपना हंकारी विकारी अते ताना शाही सुवाब अदलदा है ओहो अपने मकसद दी पूर्ती ले बेदोशयां गरीबा अते कमजोरां दा कान करंतों वी बाज नहीं होदा इतिहासक तथा मताबक एहमद शाब डाली ने अपने पंजवें हमले दोरान पानी पत दी तिजी लड़ाई तेरा तो चौदा जनवरी स्तारा सो काट दोरान मरहटेयां दे दंद खटे कारके केवल बेथा तान दोलत ही नहीं लुटेया खूंदिया नदिया ही नहीं वगाईया सगों पंजा हजार दे करीव सुन्दर औरता ते लड़किया नू गुलाम बनाके अफगानस्तान वालनू तुर्पया ऐसे इंसाना सबंदी सोहन सिंग सीतल लिख दे हन ओह जापन दे इंसानी ते रू अजल दी ओह वासदे शैरां थानी जित्थे लंग दे ओह पिछे पूत नशानी खोले चाड़दे ओह करदे नित महमानी पुखी मौत दी ना बच्चा बिर्द जिनानी जियों दे चाड़दे उना किती पुझ विरानी देश पजाव दी ऐसे जबर जुलम अते दीन इमाननू पांग हुंदा देख गुरू दे से खजार नहीं साकदे ते दुष्टा दे संगा आर लेई खंडा खड़कों दे हान जिस समें दुरानी फोज ब्यास पार करन लगी ता जसा सिंग आलू वाली दी गवाई विच सिंग अफगाना दे टुट पाई कुझ खजाना वी लुटे आते गुलाम बनाईया लड़किया नू छुडवा के उना नू करों करीब जाया लहौर पॉंचन ते अब्दाली नू सिंगा दी इसकारवाई दा पता लग गया तक हुआ जा अबीद खानू हाकम लहौर ते सर्बलंद खानू मुलतान दी हाकमी सौंप के सिंगा दे नाश दा हुकम कर मई स्तारा सोकाट नू अपने मुल्क नू चाल पया अजे इसने अट की ही पार किता सी के सिंगा ने इस दे दला नू फेर लुटिया प्यारा सिंग पदम अनुसार स्तारा सोकाट दी दवाली समे लहौर नू छड सारा पंजाब सिंगा दे कब जेहेट सी अखीर नवंबर स्तारा सोकाट नू लहौर वी अपने अदीन करके सरदार जसा सिंग अलू वालिये नू सुल्तान उलकौम दा खिताब दे के राज सिंगा असंते बठा दता खजाना ए आमरा स्तारा सोबाट विचे दर्ज है कि सिंगा ने अपना सिंगा चलाया जिस उपर फार्सी शब्द सन सिंगा जदर जहां बफजल अकाल मुल्क एहमद गृफ्त जसा कलाल पर गनेश दास वढ़ेरे दी लिक्त चहार बाग पंजाब दसांदी है कि इस समय सिंगा ने जो सिंगा चलाया उस दे उपर इहे शब्द सन देगो तेगो फते ओनसरत बेदरंग या फत अजनानक गुरू गोबिंद सिंग इहे सिक्के दे इहे ओही शब्द सन जड़े बंदा सिंग भादद दे राच में वर्ती जांदी मोहर ते उकरे होई सन देग दा पावसी रज्जे होए खुले दिल वाले तेग दा पावसी बे मिसाल जुर्रत वाले अते ओ नुसरत बेदरंग दा पावसी बिना किसे रुकावट ते जित हुई गुरु नानक ते गुरु गुबिन सिंग दी मेहर सदका ही है मुसल्मान लिखारी असरारी समदी ने देग ते तेग दे अर्थ इंज किते हन कि सिंगा नू दुनिया दी कोई ताकत हरा नहीं साकदी क्योंकि इना कोल देग भी है ते तेग भी है गनेश दास जी दी लेकत ठीक जाप दी है क्योंकि सक्चा सुच्चा गुरू दी मनौत करन वाला तेज परतापी सिंग कदे भी अपनी सोबा नहीं करोंदा ओहुता हार समय गुरू नूही मुख राखदा है प्यारा सिंग पदम भी संखेप सिख इतिहास दे पन्ना एक सो इकते लिख दे हन की जसा कलाल दे नाम वाले सिखे दे लफज कुझ तुअसभी मुसल्मान नू चुक्कन लई जाली बणा के कावल पे जिसाँ असल विच जदो 1708 विच सिंगा दा सारे पंजाबते कबजा हो गया ता जुलम अते सितम दा नाच नचन वाले इना मुसल्मान ना अते दुरानी दे यार गदारा जो सानता सिखी दे पेस विच पर सान सिखा दे जानी दुश्मन ने अबदाली नू फेर पंजाबते ने पुत्तर लिखके दुरानी पास कर लिया कि मेरी जान खत्रे विच है आप जल्दी पहुंचो तां कि मैं जिन्दा रह सका मेरे मरन पिच्छों तुहाड़ी ताकत दा की लाब इस वार वैरी सिंगा नो मार मकौना चाहिदा है हुलडबाजा अत्याचारियां हंकारियां ते विकारियां दिया उप्रॉंक त लिखता देख अबदाली छेमी वारी पंजाह जार फोज लेके स्तारा सु बाट विच पंजाब ते चड़ आया कुपर हीडे दी खुनी दास्तां अबदाली दा पंजाब वालनू बड़े लशकर समे चड़ेया ओना सुन माजजे द्वाब दे सिंग बचाओ ली परवारा समेत गड़ेयां कोड़ेयां खचरां आते उठां ते चाड़ मालवे दे इलाके कुपर हीडे नेडे मलेर कोटला कोल पॉँच गए दुरानी तेन फरवरी नू लहौरों चालके मारो मार कावदा आते लुटम चौंदा पंज फरवरी स्तारा सो बाट नू सिंगा दी पंजा हजारतों वी वाद एकठी होई वहीर दे नजदीक तड़क सार ही पॉँच गया दुजे बन्यों जैन खा हाकम सरहंद ते पीखन खा नवाब मलेर कोटला वी मुल्खई समेथ सिंगा दी वहीर नू केर के मार मकौन लई चाड़ा आई इस वहीर नू जरवाणया तो बचाउन लई या ते सुरख्य था ते पहुचाउन लई संगू सिंग वकील आला सिंग ते सेखु सिंग वकील पाई बुड़ा सिंग बरनाड़े वाल लजा रहे सं सरदार जसा सिंग आलू वालिया ते सरदार चरत सिंग शष्टर तारी सिंगा समेट वैरी नू रोकन लई मैदाने जंग विच जूज रहे सां सिंग सिंगनिया, बच्चियां ते बुड़ेया नू बचोन सबंदी रतन सिंग पंगु ने सिंगा वलो अपनाई विदी नू इंज बियान किता है जिमकर कुकडी बचियन छुपावे, फिलाए पंक दुए तर्फ रखावे, इम खाज सेने बहीर छपायो, जो बच रहेओ सो आगे लगायो अवदाली ने अपने वजीरा नू जिना विचे सिर करदा शावली खाँ, पीखन खाँ, जैन खाँ ते दिवान लच्मी नराइन सान हुकम किता कि कोई वी सिख अज बाच के ना निकल जावे, मैं इस वार सिखाँ दा खुरा खोज में टौनाया हाँ इस जांग विच फूल कियां दी मिसल नू छाट सरदार बगेल सिंग, ते होर सारियां मिसला दे सरदार वही दी रख्या लई, छातियां तान के लाड रहे सान पामे काफी समा सिंगा ने मुगल फौजियां नू वही दे निडे ना टुकन दता, पर हजारां दी गिंटीच गिलजियां ने गुर्मे पिंडपास सिंगा दा के रा तोड वही दे हमला का दता सोहन सिंग्सीतल नू सार इना मानस खाणया ने किसे बर्ध इस्तरी जा बच्चे ते वी तरसना किता जदो मा ममता दी मारी बच्चे नू बचोण खातर कोटके छाती ना लालैं दी ता वेरी सामने उ हिक विच नेजा मार के मा बच्चे दोहा नू पार बुलादन बहुत सारे बच्चे उतां उशार के नेज़े परच परोध ते किसे गर्व बती इस्तरी नू दे के उस दे पेट विच नेज़ा मार दे इंज हजारां दी गिंती विच बच्चे बुड़े ते इस्तरीया तलवार दे काट उतारे गे कुझ कतले आम तो डर्दे पिंड गहल विच जावडे पर पिंड वाड़े ने अब दाली तो डर्देया बुहे बांद कार ले ते किसे नू सहारा न दिता सगों हला कर सिंगा दा समान लुट लिया कुझ सिंग सिंगनिया बाजरे आदी दे सुके मुहारया विच लोक गए जिना नू वैरिया ने अगला के सार्दत सरदार शाम सिंग भी बड़ी तेजी नाल बाच गई वही दे बचावली पहुच गया उसने अपने सिंगा न राड के वैरी दे आहू लास उटे इना दे हमले तो डार के जैन खा ते शावली मिदान चों जानना बचा के नास गई लर्दया लर्दया जसा सिंग आलू वालिये ते चड़त सिंग दे सरीरा ते बहुत जखमाए जिना बारे रतन सिंग पंगू श्री गुरुपन परकाश विच अंकित काब दे हम जसा सिंग खाए बाई काए तो भी सिंग जी लड़ते जाए सरदार सबे जखमी पाए साबत रहे उना कोए चड़त सिंग जखम गिने ना जाए तीर तलवारन जो नेज़े खाए बची खुची वहीर जद कुतबे पिंड़ पास पहुंची ता उसते समान नो रंगड़ा ने लुटिया इतने नो अबदाली वी फॉल्स मेत उना ते आसमानी बिजली वांग जाड़ गया शाम नो अबदाली सिखादा कान करके बरनाले पहुंच गया इतने जैन खाते पी बरनाले दी लुट खसुट करके अबदाली ने हुकम किता की आला सिंग दा सिर मुन के मेरे पेश करो आला सिंग नो पवानी गड़ तो पकड़ के जदो दुरानी दे पेश किता ता इसने दुहाई पाई के मैं जुर्माना पर अनली तियार हां पर मेरे केस ना कटे जाएं तक्रीबन 3000 प्राणियाँ कतल होया प्राचीन पन्थ परकाशत पन्थे 300 विंजात मुगलाहंत सिंगा धी आती गणती वरह इंजदर्ज है तुर्क आता हम लून सिवपते प्राचीन पन्थ प्रकाशत दे करता पाई रतन सिंच पंगू दे पिता पाई राय सिंघ बेटा शहीद पाई मताब सिंग मीरा कोटिया जिसने हर मंदर साहिदी बेद भी का रहे मसे रंगड़ दा सरवड्या सी वी इसका लिवकारे विच शामल सी ओ लिख दे हन लोक कहें सिंग इकलख सारा पचास बचियो और सव गयो मारा पिता हमारे तीस बताए रहे सो मर और बच कर आए पिता चाचो दुए हम थे साथ उनते सुनी हम आखी बात इसका लूक आरे विच साब तो वड़ा नुकसान ए होया की पाई मनी सिंग दी हत लिखत शिरी ग्रुगरंच साहिब जी दी दमदमी बीड जो सिंगा पास सी हो गाइब हो गया ते पता नहीं लग गया किस दे हत थाई प्यारा सिंग पदम लिख दे हन की इतना जानी नुकसान होन दे बावजूद सिंग एहे आख रहे सान की खालसा का लूक आरे दी अग विच पैके शुद्ध कुंदन हो गया है पंगुजी नुसार एक नहांग सिंग जो कुदरती बाच गया नेज्जा उच्चा करके कह रहा सी खोट निकल गया है ते हुण निरोल तत खालसा रह गया है एक नहांग भुक तह कहेओ उच्चो बचन सुनाए तत खालसे सो रहेओ गयो सो खोट गवाए खजानना ई आमीरा लिक्त गुलाम अली अजाद बिल ग्रामी विच्चवी नहांग सिंग दे पंच फरवरी स्तारा सो बाट नु आखे उप्रौंकत शब्द दर्धान परनारे शेर नु लुटके अबदाली मार ताड कारदा सरहंद पहुंचिया लुकाई विच्च देहल डार अते हाहा कारम चौन ले इस दे काफले विच्च पंजा गड़ेयां ते सिंगां सिंग्णियां दे वड़े होए सर लदे होए सान एहमर्शा अबदाली केह रहा सी के मैं इस कलुकारे विच्च ऐसी सदा दे चले आहा की कई पीडियां तक इहे लोक पुल नहीं सकनगे अते ना ही हकूमत वरुद उठ सकनगे पर गुरू दी साद्जी निवाद्जी सिख कौम दे सिंगा नू कौन खतम कार साकदा है इतनी मार पैंट दे बावजूद सिंगा दी सोच सी फट खाके उठो ते हार नू जित्च बदलन लई सिर्टार दी बाजी लादेू सिंगा ने जल्दी ही बठिंडे दे रेतले लाके चिकट किता ते सर्व सम्तिनाल सैंसला किता करन सलाही खाल से दिवान सजाके की अब दाली कहेगा काबल विच जाके आया हां दशमेश दा मैं नाम मिटाके सिंग गुरूदे नस गए रण कंडव खाके अमरिस सर्दा उसने हर मंदर टाके अन्खवंगारी पांथदी सालसीने लाके उठो सिंगो मर्द बन रण मिलिये जाके दाग लहन इतिहास्तों रत विच नहाके तन जो जीवे सीतला जंग लाज बचाके सिंग इस संकट मैं समय विच भी कबर आये नहीं अबदाली अजे लहौर विच ही सी के मैं सारा सो बाट विच सिंगा सरहांधते हमला कारके दोशियानों डांड दता स्तारा अक्तुबर स्तारा सो बाट नो दिवाली मौके सथ हजार दे करीव खाल सा अमरी सर इकठा होया अबदाली ऐसा इकठ सुन के हरान सी के एहे लोग किस मिट्टी दे बने हां इतनी मार पैंड तेवी सिर चुक रहे हां अखीर एहे बारा दसंबर स्तारा सो बाट नो अफकान नस्थान वालनों तुरिया सिंग चना कोल अबदाली दी सैना नो फेर लुटिया कलू का रेदा बदा लेन लेई दसंबर स्तारा सो त्रेंट विच मलेर कोट ले दे नवाब पिक खन खानू मार या चौदा जनवरी स्तारा सो चौट नो सरहंद फते करके जैन खानू खतम किता फर्वरी स्तारा सो चौट विचल हौर ते हमला किता जिस विचल हौर दे हाकम खुआजा अबीद खान दे दिवान काबली मालतों हरी सिंग पंगी ने इन मनवाई इसे दुरान बुड़ा दाल दे सिंगा जिना च पाईब गेल सिंग विशामल सी जिनने जमना पार दे गांग दुआब ते जाहला बोलया इत्थों दे कहीं शैरां जिमें सहारनपुर, देवबंद, नजीबाबाद, मुजफर नगर, मुरादाबाद, आदी दे नवाब, बड़े अयाशी ते बद चलन सान इना तक के नाल हिंदुआं दियां बहु बेटियां अपने हर्मा विच रखियां होयां सान इना शैरां दे लुट समें सिंगा ने लड़कियां नो छुडाया प्यारा सिंग पदम लिख दे हान की चंदरा हिंदु समाज उना बहु बेटियां नो अपने विच शामल करनी तियार नहीं सी सिंगा दे दालने उना लड़कियां तो पोजन बनवा के आप छुकिया ते सारे हिंदुआ नो छुकाया फिर गरीब निवाज खाल से न उना अपनिया तियां आख के ते हजारा रुपए दे के करो करी तो रहा अबदाली सत्मी वार दसंबर स्तारा सो चौंट विच हिंद ते फेर फोज चड़ा के लहौर पहुंचिया सिंगा गुर्मता कार फैंसला किता की खाल सा हरन हो जावे अते आई मुसीबत टाल दवे इस हमले दोरान अबदाली हर मंदर साहिव टोना चौंदा सी जित्थों सिखी नू बाल मिलदा है पाई गुरु बाक्ष सिंग अते सिंगां दी शहादत पाई गुरुबाक्ष सिंग उस समें अम्रिसर श्रीदर्बाग साहे विखे सान गुर्मता परवान होन समें इना हाथ जोडा किया साध्डी गुरु दे दुआरे शहीद होन दीती बर इच्छा है इसलिए उना सिंगा उते पंथक गुर्मता लागू ना करो जो उना वांग सोच दे हन परवानगी मिलनते उना ने योँ वंगार पाई है कोई सिंग इस पंथ मजारी लाए सीस करे दरगय पुकार सो पुकार उस मन्ने करतार पाई गुरुबाक्ष सिंग बड़े हठी जपी जती और तपी पिंड लील अम्रिसर दे वसनीक सन अते शहीद पाई मनी सिंग जी हत्थोना अमरित पान किता सी इना ना ती कु सिंग नितरे जिना दे हिर्दियानू पाई साहिब दी पुकार टुम्ब गई सी बाकी सिंग लखी जंगल वाल निकल गए अबदाली नो अम्रिसर वाल वादा सोन इना इशनान पान कर नित नेम दियां बाणियां पढ़ियां आते शश्टर बस्तर सजा अरदासा सोद टाकरे ले तियार बर तियार होगे एक पासे ती हजार गिल जे ते दुजे पासे गुरू दे ती कु सिंग इना दी अरदास दे शाब्दसान हर मंदर के हजूर इस खड़कर करी अरदास सत्गुर सिखी संग निबै सीज के सन के साथ गिल जियां ने बचाओ दा सहराल इंडियां इना सिंगा वाल तीर चलोने शुरू का अब दिते पर पाई गुरू बाक्ष सिंग ने आखिया सिंगो मूल का आके नहीं सन मुख हो के लड़ना है इन्ज पाई गुरू बाक्ष सिंग समेथ सारे सिंगा ने राण विच जूज दियां आंतनू शरीर त्याग दते जांग नामा जो सारा सो पैंट विच रचिया लिखन वाला काजी नूर मुहमद इस मुहिम विच अबदाली दा हम रकाजी ओह लिखदा है कि इना तीस बबबर शेरां दे दगदगे चैरें उते ना कतले आम दा डार सी ना मौत दा पै इन्ज इना सिंगा ने जुगो जु अकाल तक्त साहिब जो पगती दा सुमा है अतिशिरी हरमंदर साहिब जो पगती दा चानन मुनारा है अडोल हो के सूरम गती प्राप्त किती उना दे दिला दी पुकार एहो सी पंजाब दौलत याहे ते सिख खाहे दखनी पच्छमी के मले जाहे बचन सिंग सुन गुर तथा अस्त सत्गुर बच कहे इस तरह इना सिंगा ने बर्द बाने दी लाज रखी दसमे पार्षा ने मुगल राज दिया सफावले टन लई एह कार्ज खाल से इनूना देड विखे सौंपया सी बंदा सिंग बहादर दे नाल बचन बिला समे सत्गुरा फुरमाया सी मुख रख दिल्ली फते करन लई तत पर रहींदा सी जेकर उना नो कोई पुछ दा की थोड़ी जही गिनती नाल तु दिल्ली कि में हथे आ लवेंगा ताहू मुखो उचार दा मैं नहीं हथे ओनी दिल्ली गुरू ने हथे आ के देनी है अधियाए चोथा दिल्ली फते करन पाइब गेल सिंग सिखी विर्से दे आदर्श अते असूल ग्रैन करके हक, सच, इंसाफ अते परुपकारता लई गुरू आसरे बड़ा लंबा समा जूजदा रहा इस गौर्व मैं अते अमीर विर्से दा निशाना गरीब दी रख्या ते जर्वाने दी पक्या सी सिखी दा सिदान्त हकी लड़ाई आतम विश्वाश डोलता दी बुलंदी ते निरवैरता नू रूप मान कारता है इस सिदान्त नू मुख राके गुरू दा खालसा हंकारियां, विकारियां, कमंडियां, गुमानियां ते जालमा दी सुदाईले हमेशा तत पर रहेंदा है बगेल सिंग जो गुरू दा नूरा, सिखी दा सूरा अते बचनाच पूरा सी दे मानविच दिल्ली ते फते पाके गुरू सहबान ने जित्थे किते चर्न पाए शहादता जतियां अते शिरी गुरू को बिंद सिंग जी दे महला ने वसेबा किता प्रती जानकारी लेके उत्थे गुरू द्वारे सहबान उसारन लेई बड़ी ही तीबर इच्छा खिच अते प्रेम सी परहे कार जो कोई सौखा नहीं सी क्योंकि दिल्ली मुगल राज दी राज तानी सी उस समें हिंदूस्तान अंदर चारे पासे मुगला दा बोल बाला सी अते हो बड़ी वड़ी फौज दे मालक सान हर कोई हकूमत दा पक्खी अते मददगार सी गुर्बानी दे बोल हन जिस ही की सिरकार है तिस ही का सब कोई होर ता होर अपना काम कड़न लई बंदा सुपने वी समेधी सरकार दे ही लेंगदा है जिसका राज तिसे का सुपना तुझे पासे सिंगा दी गिंती आटे चलून बराबर सी ओहो कार काट तो वांजे सन अते पत्ता पत्ता उना दा वैरी सी पर गुरू किर्पा सदका हो शाष्टर अते शाष्टर दे पुजारी सन दुनिया अंदर एहे दोमे ताक्ता बढ़ियां बलवान हां तारमिक शाष्टर दा ग्यान तरम विच परपक रभी प्रेम अते आत्मकबल पैदा करन दा महान सोमा है जद की शष्टर रखवालियते राज पाग दी प्राप्ती ले सहाई होंदे हां गुरू साहिब ने सिंगा नू एहे सिख्या दिती सी सिंगो शष्टरन के अधीन है राज जो ना करे इनकी प्रतपालन तिनके बिगरे सब्बे काज उना केसां ते शष्टरां दी महांता दर्सोंदे इत्थों तक कैद ता बिना केस शष्टरन नर पेड जानू गहे कान तांको कहीं ले सिदानू एहो मोर आग्या सुनले प्यारे बिना केस शष्टरन देहों नाद दारे दिल्ली ते पहिला हमला सरदार बगेल सिंग फौज समेत गंगा दुआब लंग जनवरी दे शुरूच जो दो कडाके दी ठांड पह रही सी दिल्ली कोड जा पहुंचिया पर मुगला दे शाही दरबार अंदर इसनो रोकन दा होंसला ना पहा मुगल फौज मुकाबले ते ना और कारण सिख फौज दिल्ली अंदर दाखल हो गई 18 जनवरी 1774 नू सिखा ने अदी रात तक शादरा च बड़ी लुट मार कीती इना मुगला दे कींदे कहोंदे पंजाब अंदे वी अपने काबू कार ले डाक्टर हरी राम गुपता लिख दे हन की उसे रात दात का के वजीराबाद पंड़ दे गुजरा ने वी कई इलाकियां च अमीरा पासों काफी तान लुटेया जदो बाशानो इस अनेर गर्दी दी खबर मिली ता उसने सिखानो बुलाया ते आख्या की मेरी मदद करो इसने दास हजार कोडे शहबाज पुर्दा इलाका ते बगेल सिंगनो कीमती खिलत वी पेट करन दी गाला की पर अब्दुल एहद खां मजीद उद्दौला ने एन उस समें पहुंचन कारके इहे तजवीज सिरे ना चड़ी अब्दुल एहद खां चंगी शक्षियत दा मालक सी सुबा आदा शुशील दुजिया नुगला बाता चमंतर मुग्द कारनवाला मिठ बोलडा आते अडंबरी सी पर सिखा ने उस वक्त कोई तक्का नहीं किता अते ना ही किसे लालच विच आके कुछ प्राप्त ही किता इहे दिली छड़ के सदे आड़े दौडे ही मारा मार दे रहे दिली दे बाश्या ने कितीस मदद बदले अब्दुल एहद खानू सरहांददा फोजदार लगा देता ते समरू ना दे व्यक्ती नो इस दा डिप्टी था पिया एहे साब कुछ बाश्या ने सिखा तो बचा लई किता अक्तूबर 1774 विच अब्दुल एहद खान ने सिखा नू एक वार फेर पर मौनदा यतन कीता गालबात दुरान इसने राई सिंग बहादर, बाग सिंग बहादर, दुल्चा सिंग बहादर अते सुन्दर सिंग बहादर नू पत्तर लिखिया कि असी तुहानू सामराज दी फौज विच परती करनू तयार हाँ, हर इक सरदार दीन एक हजार कोड सवार अते पांसो पैदल सैनिक होणगे, हर कोड सवार नू ती रुपए अते पैदल नू पंज रुपए महिना तन खा देवाँगे इस दी एहे चाल सिख्छां चवंडियां पाके उना दी शक्ती नू कमजोर करनवाली सी, पर गुरू दे सिख्छां ने कोई लालच ना किता अते उस दे पेल से च नहीं आये सिख्छां नू दिल्ली चवडन तो रोकन लेई, दिल्ली पती ने अवद दे राजेतों वी मदद मंगी, पर हो कमजोर दिल होन करके सहाइता ली अगे ना आया सिख्छ फौज शा जहां बाद दे नेडे ही कुम दी फिर्दी सी सिख्छ फौजां दी विरोता दा अंदाज जाता पंजाब दे परसिद कवी सैयद वारस शा दे रचे किस से हीर रांजे तोंवी पाठक जाने लगा साकते हां ओ सिख्छ दे इनकलाबी जमात नू पूत मंडली आखदा है अठारा से बाईसिया समतादा राजे बिकरम जीत दे साल होई तदो देश दे जट सरदार आहे करो करी जा नमी सरकार होई पेया मुल्क दे विच्च सी बड़ा रोडा हर किसे दे हाथतलवार होई असराफ खराब कमीन ताजी जिमिदार नू वड़ी बहार होई चोर चोदरी यार के पाक दामन पूत मंडली एक दू चार होई जिस वारशाने पंजाब्दियां तियानू मुगला दे चुक्कन ते गुलाम बनाओन पिछों रोण कुरलों सबंदी अपनी कविता विच डाड़े वैन पाए जिसने लहू दी परीच नाबदी गाल कीती प्यारा सिंग पदम लिख दे हन कि ओहो मुगला तो तियां छुडौन वाले नू पूत मंडली लिख दा है सगों ओहोता मुल्क नू चिरां तो चिंबडे पूतां तो खेडा छुडा रहे सां ओहोता इना नू देश्चों कड के लोकानू सतंतर ता दे गाड़ी राते पा रहे सी दिल्ली ते दुज्जा हमला सदार बगेल सिंग ने सारा सब चत्रीश्वी विच दिल्ली ते दुज्जी वार चड़ाई कीती अब्दुल एहद खां आते सिंगां विच शांती रखन लेई चाल रही गालबाद टुट चुकी सी सिख फौज कर नाल कोड़ी कठी होई बैठी सी इस फौज नू राए सिंग पंगी तारा सिंग गैबा डले वालिया ते बगे एल सिंग करोड सिंगियां दी हिफाज़त हेट ते न पारगांच जथे बंद कार दिता गया सी इना बाई अपरेल सारसब चतर नू जमना पार कीती सियास्त दे रंग देखो दिल्ली दे बाश्या दा खास यार अते दिलदार अब्दुल एहमद खान ने इस दे वजीर नजाफ खान नो खतम करन लई जाबिता खान नो बलाया अते उसनो सला दिती के तूँ अफगाना नो इकठा कारके नजाफ खान दा कंडा कार दे पर इसने गालना मन्नी जाबिता खान दिली दे बाश्या दी फौज विच शामल हो गया पर जियों ही इसने सुनिया कि सिंग कांजपुरा वलनो दिली ते चाड़के आ रहे हांता है डार के मिया पाई खान दी गड़ी विच जा लुकिया उससमें सिंगा दा दब दबा डार अते ताक मुगला ते ऐसी सी कि अगर 50 सिंगा दा जथा किते जा रहा होंदा सी तब 500 मुगला दा उना उत टे हमला करन ली ही आ नहीं सी पेंदा इस्वेले सिंग जमना तो लेके सिंद पक्खर तक अते दखन वाल मुलतान तो लेके उत्तर दिया शिवालक पहाडियां तक छाई होई सां इस तरह सिंगा दी तलवार ने हिंद दी सरहंद नू चटान वांग मजबूत बना दता सी अग्रेज जनरल बारकर ने सरदार चंडा सिंग पंगी नू उन्नी अगस्त 1770 दे दिन लिखे पत्तर विच एहे खास शब्द लिखे इह साफ दिखाई दिन्दा है कि जितना चिर खास सरहंद दी राखी कार रहा है कोई वी हिंदूस्तान वाल चाड़के ओन वाला बिना मुकाबले नहीं मुड साख़दा राई सिंग पंगू अते तारा सिंग गैबा दे जथे कई दिन दली दे आले दोडे दे लाक्यां विच मुगला नाल पड़ दे रहे अते आखीर नू जाबिता खान दे इलाके गौंस गड़ पॉंच गए इते जाबिता खाने सिंगा दी शर्न लाई अते उना दी मदद लाई दखनी दली वालनू नाल गया ती अप्रेल स्तारा सुब चत्तर दा एक पत्तर बियान कारता है कि जाबिता खा दी एगवाई विच सिख दली दे नेडे हला गुला मचा रहे हां जमना दे दुझे पासे मरहटे नवाब आसफ उद दोला लई परिशानी दा कारण बने हुए हां 15 जुलाई 17 सुब चत्तर नूब गेल सिंग दी कमांड हेट सिंग दली च दाखल हो गे इना पहार गंज अते जै सिंग पुरा दा इलाका सार दता मुगल फौजा ने थोड़ा जिहा मुकाबला किता आते दोहां ते रांदे 60 दे करीब फौजी मारे गए दुझे पासे जाविता खां फौज लै दखनी दली च कुस गया पर नाजीब खां तो हार गया जिस कारण सिंगा नू दली त्याग नी पर दिली तक्त दी पटेाले वाल चड़ाई नजास खाने पर्तपूर अते अलवर दे राजियां दी ताकत नश्ट कारदती सी मराठे अंग्रेजा नाल जूज रहे सान एहम शाब दाली मार चुक्या सी अते उस दा पुत तैमूर शा ओकडाज फस्या होया सी डाक्टर हरी राम गुपता दे कथन अनुसार 1789 विच हिंदुस्तान अंदर सिखान दी चड़त दा डंका वाज रहा सी सिख सरदारा ने कैथल दे राजा पाई देसु सिंग दे दूत नाल मिलके सतलुज लहोर ते मुल्तान जितन दी सिला किती अब्दुल एहद खान ने वी सिखान दी बनाई योजना सविकार किती पर पट्यारे दा राजा अमर सिंग जिस दे दिल विच खोट सी एते सिख सरदारां दा हमेशा विरोध काड़ा सी ने अब्दुल एहद खान नो चिठी लिख पे जी के आपा मिल के इना सरदारां दा मलिया मेट कर देए असल विच आला सिंग दा कबीला राज प्रापती दा पुखा सी अते हैवी अब्दुल एहद खान ठारा जून स्तारा सो उनासी नो पंजा हजार सैनी कते दो सो तोपा ले पटे आले वाले चल लेया इस दे नाल शहजादा मिर्जा जहान शाफ और खुंदा बक्त वी सी तकरीबन उनती जुलाई नो इह पानी पत दे लागे अपड़ गए करनाल विखे अब्दुल एहद ने बगेल सिंग दवान सिंग करम सिंग अते साहिद सिंग खोदा नल मेल किता पावे शहजादा सिखानाल मिलाप तो ना खुश सी करनाल दे मन्य पर्मन्य जिमीदार गजपत सिंग दे दिली पती नाल चंगे सवंध होन कारके शहजादा इस दे महल चिठे रहा सदार बगेल सिंग बड़ा चतरते सकीमी सी गजपत सिंग इसनाल खार खांदा सी बगेल सिंग ने अब्दुल एहद नू किहा कि जे तू अपना पलाचोंदा है ता गजपत सिंग नू कैदी बना ले आते उस तो नजराना उगरा नवाब ने बगेल सिंग दी गाल मन गजपत सिंग नू कैदी बना ले आते छुटन लई दो लाख रुपए मंगे तहमास खा मिस्कीन जो इस महें में चे शामल सी लिखदा है दिल्ली दरबार वल्लों गजपत सिंग करनाल जिले दा राजपरबंद पिछले वी साला तो संबाल रहा सी शहजादे फर खुन्दा बक्त दे कैन ते गजपत सिंग अब्दुल एहद दा मुख विश्वास पातर बन गया ते हर काम विच एको एकसला कार सी एह अग्ये लिखदा है कि पावे अब्दुल बहुत ही सियाना तजर्बेकार साहित अते तिहास दा जानकार सी पर सिख सरदारां दे तक्के चड़के एह अपनी दूर दृष्टी वाली तीखन बुद्धी गुआ बैठा सी इस कारण इह अपने हमलें विच का मियाब नहीं हो सकया अब्दुल एहद वर्खार उत खतम होनते नौस तंबर नू करनाल तो चल लेया इसने बगेल सिंग नू आख्या की कैथल दे राजे देसु सिंग नू में नू मिलाओ क्योंकि अमर सिंग उसनू तंग का रहा है देसु सिंग नवाब नू थाने सर्विखे मिले आते कुझ नजरावी पेट कीती इस बदले नौाब ने उसनू खिलस दिती पर नौाब ने देसु सिंग तो तेन लाख रुपे नजार लई अते अपनी पकड चो रहा कीता साथ अक्तूबर 1789 अब्दुल अते फर्खंदा बक्त ने स्वेर वक्त ही पटे आले ते जाहला बोलिया दोहां तेरा अंदर मियान गैगड लडाई हुई तेन दिना दी लडाई उपरंत वी ड्राकल नौाब पटे आले दे के ले ते अपना कब जाना जमा सकया दिली तों चड़ी फोज तक महराजा पटे आले ने अपनी मदद लई जसा सिंग अलू वालिये नू एह कह के बुला लिया कि मैं तो हड़े कोट सवार नू एक रुपया प्रती दिन तन खा दे मांगा सरदार जसा सिंग होर सरदारा नू नाल लेके वड़ी गिंटी विचे सद्धे अनुसार पहुँच गया इतने नू अब्दुल एहद नू ख़वर मिली के दो लख दे करीब सिख अमर सिंग दी मदद ते पहुँच चुके हान ता इसने उस समय सरदार बगेल सिंग नाल सला मशवरा किता कि मैं हुन की करा बगेल सिंग अतदजेदा नीतिवा नाइक सी उहो परो परो पावी नवाब दे नाल सी पर दिलो नहीं सी चौंदा मैं मुगला तो अमर सिंग दी पिठल वा देमा सरदार ने नवाब नू किहा जसा सिंग अलू वालिया दो लख फोज लेके मलेर कोटले पास बैठा है तेरे लही हून एहे ही ठीक है कि तू वापस दिल्ली चलिया जावे बगेल सिंग ने ऐस जावी देता कि तू अपने बचा ली माज़े दे सिंगां दी मुठी गरम कर ता तैननू ओख दिल्ली जान ली रस्ता देनगे नवाब बड़ी कबराहट विच सी मरदा की नहीं करदा इसने तिन लाख रुपे जो देसु सिंग कैथल वाले तो नजार दे तौरते लई सन ओह सरदार बगेल सिंग नो दे दते बगेल सिंग ने इस राशी विच्चों दास हजार रुपे सरदार जसा सिंग अलू वाले नो दते पांजहजार तारा सिंग गैबानू अते साथ हजार जै सिंग कनियानू देदते अते बाकी आप राखले फरवरी 1783 विच दली ते हमला करन दी पाईब गेल सिंग ने योजना बनाई सरदार जसा सिंग आलू वालिये ने पाईब साहिब दा पूरन साथ दता खाल से दे मनांदर दली ते फते पाउनी हर समय वसी रहीं दी सी दली दी मुगलिया हकूमत हमेशा सिखी दा विरोध कार दी सी बाबर क्या दिया सिखा उपर नित कीतिया जा रहीया तांदलिया अपरादा खुनामिया जबरा आदी प्रती खाल से दा पांडा पूरी तरा पार चुका सी दिली दे तक्त ते फते पाउनी पावें बड़ा वड़ा कसोटी पर या कदम सी पाईब गेल सिंग पिलना दिली ते किते हिमले आचर चाहे काम्याब नहीं सी हो सक्या पर उसने होंसला नहीं सिहा रहा ओहो तां गुरु कलगी तर दशमेश पिता दे बचना ते टेक रखी बिठा सी इन गरीब सिख्यन को दय पात्षाही यहाँ याद रखे हमरी गुरे आई जिनकी जात वरन कुल माही सरदारी नह पई कदाही इन ही को सरदार बनाओं तबै गुबिंद सिंग नाम सदाओं बंदे दे जीवन अंदर जित हार हुंदी रेंदी है पर दल वाले इंसान कदे हार नू हार नहीं मान दे जिमें कभी हर बंस राय बचन दे बोल हां कोशिश करन वाले की कभी हार नहीं होती लहरों से डर कर कभी नोका पार नहीं होती नन्नी चीटी जब दाना लेकर चलती है चड़ती है दिवारों पर सो वार फिसलती है मन का विश्वाश रगों में साहस भरता है चड़कर गिरना गिरकर चड़ना ना अखरता है आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती निरसंदे दिली ते फते पौन लेई पाई बगेल सिंग लगातार जूज रहा सी पर प्रबु दी कला तो बगैर सूरा कुझ भी प्राप्त नहीं कार साकदा जैसे अत सूरा जे को कहावै प्रब की कला बिना कहतावै जो दो प्रबु महर कारदंदा है ता ऐसी लाल तुझ बिन कवन करे गरीब निवाज गुजाईया मेरा माथ्य छटर तरे दिली शहर शिरीगुरु गोबिन सिंग जी ने मुगल बाश्या औरंग जेब नू जफर नाम में दी दुझ जी हिकायत विच दिली शहर वसोंदा वर्नन किता सी उना दर्साया कि एक मान ताता नामी राजा सी जिस दे चार पुत्तर सन उमर वड़ी हुंदी देख उसने अगे राज पाग संबालन लिया अपने वजीरा नाल अकल मंद पुत्तर दी चोन ले इसला मशवरा किता इस पिछो राजे ने वजीरां दी सवा बुलाई अते इस विच अपने चार पुत्तरा नू जरी नाल जड़ियां सुनेरियां कुरसियां ते बठाया वजीरां दी दर्साई व्यों ते अमल कर देयां पहले पुत्तर नू दास हजार हाथी सोने दियां जनजीरा नाल जड़े होए कुझ इलाक्यां समेत दते दुझे नू 5 लख कोडे जरी दियां काठियां वाले ते तिजे नू 1 लख उठ इलाक्या समेथ राज पागवद ओनली दते चोथे नू जिस्दाना दलीप सी एक मुंगी दा दाना ते अद्दा छोलियां दाना आते कुझ इलाका दता पर दलीप ने सोच विचार के केहा कि मैंनू छोलियां दे अद्दे दानी दी बजाए उस दे पार दा एक पूरा दाना दे दे देू दास साल पिच्छों जद पर्ख होई ता मान ताता ने वजीरा नू आख्या कि मैंनू ओहो कागज ते लिखी लिखत दिखाओ के ना पुत्तरा नू की कुझ दता सी ओहो लिक्त पड़ मान ताता ने वड़े लड़के नू पुछया कि पुत्तर आज तो दास साल पहला ते नू हजारा हाथी दते सान हून तेरे पास की है उसने उत्तर दता पिता जी बहुत सारे हाथी जंगाच मारे गए आते कुझ दान का दते दुजे दुजे दे तिजे पुत्तर ने विड़ते कोडे आते उठांस बंधी ऐसा ही उत्त दता चोथे पुतnost दलीब सिंग दते दाने आते एलाक्या बारे सवाल किता ता उसा आख्या पिता जी मैं छोलने आते मुंगी दे दाने बीजे खेती किती आते साला बदी कमाई करके पांजलाख कोडे तिनलाख उंट जो बहुत ही सुंदर हन खरीदे आते होरतान दौलत भी बनाई है गुरू साहिब ने जफर नाम में अंदर दलीब सिंग दी चंगी नेक अते मेंट पर पूर कारवाई नू इंज बयाने वजा दाल नो शहर आजम बबस्त की नाम में अजा शहर दिहली शुद अस्त पाव दलीब सिंग ने छोलेया जिस दी दाल बांदी है दे दाने तों दिली शहर वसाया जिस जगा दा ए औरंग जेव तों बादशा है दीगर दाने रा बस्त मुंगी पतन चो दोस्ता पसांद अस्त दश्मन फिकन पाव मुंगी दे दाने तों मुंग पतन पतना शहर वसाया जेडा सब मित्तरानों पसांद है अते औरंग जेव पावे ते नुँआ हो पतना पसांद नहीं जित्ते साड़ा जनम होया है खुश आमद ब तदबीर मानो महीप किताबश ब दोदाद राजे महीप पाव दलीप दी अकल ते जुगती देख मान ताता राजा ने उसनों तक्त दा ताज दे दिता ते आप संसारी बंदना तों उपराम हो प्रबुदी पगती करन ले ही महल माडियां छाड जंगलां चे चले आ लिया इन जे साथगुरा ने औरंग जे बाच्शानों कन करन ले ही समझाया कि जिस दिली दे तक्त दा तू मालक है ओ दिलीप दे नेक कारनामिया मेहनत ते मुश्कल नाल एह शेहर होंद विच आया सी पर तू बुड़ा हो गया है अते अजेवी चूट फरेब दगा हंकार विकार अते पाप करनों नहीं टालदा मालक दी दरगाज तेनों ही सारा हिसाब किताब देना पैना है बाबर तो लेके जितने मुगल बादशा दिली दे तक्ते बैठे साब ने हिंदुआ ते सिखान दा कान किता उपरंत अंग्रेजा ने वी काट नहीं किती देश दी अजादी ले बड़ा खून डूलेया दुख दी गाल अजादी उपरंत वी जितनिया सरकारा हून तक दली दे तक्ते काबज रहिया साब ने सिखानों किती कुर्बानी दा हक ते इंसाफता की देना सी सगों सिखानों खतम करन लेई ही यतन किते ते कार रहिया है एह अकित कांता दी वड़ी मिसाल है सिखाने देश दी अजादी लेई 93 परतीशत कुर्बानिया दतिया शिरिग्रुतेक भादर जी ने हिंदू तरम बचोन लेई अपना सीस हिंदू तरम दी राखी लेई दिल्ली जाके कटवा दता लड़ाई उस वक्त वी साच्चते चूठ दी सी अते आज वी जारी है समेधिया सरकारा ने सिख पांथ दे महान शहिद्दा दिया दतिया कुर्बानिया वालिया थामा ते मसीता बना दतिया सन ताकि और वालिया नसला नू इना बारे कोई ज्यान न होगे पर गुरु शक्ती बड़ी महान है गुरु जोत हमेशा लई अमर है गुरु सच्चे सुच्चे सिख दे सदा अंग संगरींदा है ओ सिख तों तरम्दा काम करौन लई उस दे मन अंदर द्रड़ता वाली सोच पैदा कार दंदा है अते बल बख्ष के जित दे डंके बजवा दंदा है गुरु बानी दे महा बोलहन मन बेच्चे सत्गुर के पास तिस सेवक के कार जरास दिल्ली दे नाइबा विचकार चगडा दिल्ली दे बाश्या ने सिखा नाज 1780 विच एक समझोते दुरान जमना दे पच्छम पासे उना दी हकूमत दी गल परवान कार लई पर बाश्या दे वजीर नजाफ खाने कांजपुरे कोल अपने पती जे मिर्जा मुहमद साफी खानू सिखा ते अख रखन लई फौज दे के बठा दता सिखा ने इसनो पसांद ना किता ते दिल्ली ते हमला करन ली त्यारी कार ले अपनी मदद ले इना जैसिंग कनिया ने शाफी नू दास हजार फौज दे के सिंगा ते हमला करन ली पेजिया पर छे अपरेल 1682 नो इह मार गया एह मुगल हकूमत दा आखरी अमीर वजीर सी नजाफ खां दी मौत उपरांत ताकत हासल करन ले चार जणिया अफर सियाब खां नजाफ कुली खां मिर्जा मुहमद साफी खां आते मुहमद बेग हम थानी विचकार खून डोल मी जांग छड़ गई अखीर अपरेल सारसोब्यासी तो नवंबर तक महादजी सिंदिया दली दा डिक्टेटर बनिया रहा इस दे समय वी खूनी लडाई बांधना होई मुगल फौज कमजोर हुंदी गई यते सिखां ले यही गल बड़ी सहाइक बनि सिख फौजा ने मौका ताड़ के दली तो हरदवार तक दा इलाका लुटेया दली दा सबजी मंडी पर ताप गंज अते दखन वाल खुजरा तक अपनी लपेड़ ले लेया सर जादूनाथ लिख देहाने की सिखां दी स्ताकत नो थम्मन लई दली सरकार असफल रही बगेल सिंग दा गंगा दुआब अते गड़वाल ते कबजा जनवरी 1783 विच बगेल सिंग ने अनूप शहर बुलंद शहर दे लाके सारकार ले एहे रुहेल खांडवाल वदना चौंदा सी पर अवद दे नवाब्दियां फोजां अते अंग्रेज करनल नूटसन दी फोज उत्थे पॉंचन कारण अग्गे वदन दा इरादा त्याग दिता सी जी आर विलियम कलकत्ता रवीव 1864 पन्ना उंताली ते दर्ज कादा है कि सिख फोज शिवालक हिल्ज वल किसे रोक टोक दे वदी अते गडवाल दे इलाके डेहरा दून पॉंच गई गडवाल दे राजे ने सिखां दी इन मन चार हजार रुपे सालाना देना परवान कार लिया उस समेह रकम बड़ी वड़ी सी अंग्रेज लिखारी फॉस्टर लिखदा है कि गडवाल दे राजे ने दो सिख कोड सवारां जो एह तनलेंड पॉंचे दा राज कुमारा वंग सतकार किता ते उहु नजारा इतना अदपुत सी के मेरा दल सिख बननू किता होर ता होर नाहंदा राजा अपने आपनो बड़ी शक्ती शाली कहोंदा सी उसने वी सिंगा दे अग्गे गोड़ी टेक दिते अते खिराज नजराना देना कबूल कार लिया पाइब गेल सिंग होना ने जान लिया कि हुन मुगल शक्ती हीनी मीनी अते नतानी हो चुकी है इस दा हाल हुन बुझ रहे दीवेवांग है अते उत्री पारदे लाके विच उस समय चिरातों बार्शा ना हुन करके काल वर्गी हालत बनी होई है पाइब गेल सिंग अते जसा सिंग अलु आलिया सथ हजार फौज लेके दिल्ली पारकार गाजियाबाद पहुँच गे इना बुलंद शहर खुजरा दिल्ली दी दाना मंडी अते क्यों मंडी नू बुरी तरह लुटेया अते तहश नहश किता ग्यानी ग्यान सिंग अनुसार उत्थों दे लोग कारबार छाड़ के जाना वचा दोड़ गए सिखा ने मीरा नो पकड़ के बन लेया उपरंत चादर तर्ती ते बिछा के हुकम गिता के जो तु हड़े पास तान है उस दा दस्वा हिस्सा गुरू दे ना ते पाउ हरी राम गुपता मताबक एक लख दे करीब एकठे होई अते सिंगा ने ए सारी माया हर मंदर साहिब अमरी सर पेज़ दती फिर इना फरूखा बाद शिकोहा बाद अते आगरा लुटे आते हथ आया कीमती माल वी हजार फौज समेथ पंजाब नो पेईदत दिल्ली लुटनी अते लाल किले वाल चड़ाई पाइब गेल सिंग दी कमांड हेट चारी हजार खालसा फौज ने जमना दे बराडी काटते जा डेला लाया नो मार्च 1783 नो मलका गांज अते सबजी मंडी ते हला बोल इना इलाके अंदर तबाही मचादती शहजादा मिर्जा शिकोह ने महताब पुर विखे सिंगा नो वंगारे आते टाकरा किता पर हो बुरी तरा शिक्षत खा गया सिंग पानी दे हडवांग अगे वदे फजल अली खान ने वी इना नो रोकन दी कोशिश किती पर एहे अज मेरी गेट दे लाके च जा पोंचे सिंग जिद्धर वी जान दे बाज्जा दी नियाई मुगल सैना ते जा चट दे सां एहे हालत तक अब्दुल एहद खाने दास मार्च नो शेर दे जुआन फोज विच परती करन लेट न डोरा फिरवाया पर शेहर दे लोक डर के लाल के लेच जावडे शाने मिर्जा साफी अते उस दे पराजैन उल अबीदीन नो एके दम दिल्ली पहुंचन ली आख्या तांकि सिख्छा दे पैपीत करन वाले दबके नो रोक्या जा सके हकूमत ने बेगम समरू नो वी दिल्ली बुला लया तांकि सिख्छा नाल गल बात किती जा सके इहे बेगम समरू जिस दा असली ना जैब उन निशा सी अर्ब दे मुसल्मान असाद खांदी ती सी इहे सारा सुत्रवंजा विच जन्मी सी अते रेन हाड नाल वियाई गई सी जिसनू समरू करके ही बलोंदे सान क्योंकि इस दा पती समरू जर्मन दा सासी सूर्मा सी नजाफ खां ने इसनू सर्दाना इलाके दी जागीर संबाली होई सी पर स्तारा सो ठतर विच इस दी मोत होन पिछों समरू नई जगीर संबाली होते इस पास पांज बटाली ना दी प्यादा फोज सी जिस विच तिनसो दे करीब अंग्रेज अफसर सा इहे बटाली ना चाली तोप खाने ते तोपचिया ना लैसा स्तारा सो क्यासी विच बेगम ने रोमन कैथोलिक तर्म अपना लेया सी अते अपना ना जोहाना रख्या इहे मन करके बड़ी दलेर सासी अते जाबाज सी इहे अपने सरते हमेशा अंगूरी रंग दी दस्तार पहंदी सी मुगला दी इसनों पूरी हमायच सी क्योंकि उना ने इसनों सरदाने दी जागीर परदान किती होई सी दिली दा बाशा आलम खा इसनों अपनी ती आखदा सी गल की मुगला ने सिखानों दिली चों बहत केलन नई हर टंग वरतिया पामे गुरू दे सिंग इस दी शक्षियतों वी वाकफ सान पर हो दिली फते करनली पूरा तान ला रही सान उना इस समे ना मुगल ना मराठिया ना अंग्रेजा ना समरु वादी दी प्रभा किती पामे रान तक्ते चे जूज दिया जाननीयते माली नुकसान हो रहा सी पर गुरू दा खाल सा सरदार बगेल सिंग दी अगवाई हेट बोले सोने हाल सत शिरियकाल दे जकारे गुजाउं दे लाल किले वाल बड़ी तेजी नलवाद रहा सी दासमार्च 1780 शालम दुजे ने सरदार बगेल सिंग नु समझोते ली बलाया पर सरदार ने ना कार दती उह समदा सी के हारना पाप नहीं पर हार मन लेना जा जित के निशाने ते पहुँच के पिछे हटना पाप है कमीनगी है अते कम दिली है लाल किले च दाखला सिंगा ने लुट खसुट दा माल ता मंजू देट ले ते सक्त पैरे हेट टिकाद ता हुन लाल किले अंदर दाखले दी व्योंत बनोन लगे एह केला जमना दे किनारे पुरानी दिली चांदनी चौंक दे कोड शा जहान ने 1609 विच बनाया सी इह टाइसो एकड रकबे विच बनेया होया है अते इस दी तियारी लई नौ साल लगे सांद इह सारे दा सारा लाल पत्थर दा बनेया होया है शा जहान ने मुगर राज तानी जो पहला आगरे विच सी दली विखे तबदील का देती इस दे दुआले बड़ी चोड़ी ते डुंगी खाई बनी होई है ताकि दुश्मन छेती कितियां दाखल ना हो सके मुख गेट दा ना लहौरी गेट है क्योंकि इस दा मू लहौर वल है ऐसे मजबूत उचियां दिवारां ते पत्थर दी चनाई कारण ते किले अंदर मुझूद बड़ी गंती विच मुगल फोज दा टाकरा कारके दाखल होना कोई सोखी गाल नहीं सी किले दे सब दर्वाजे बंद का दते गए सन इतिहासक कथन मुताबक सिंगा नू एक मिस्तरी ने दस्या कि किले दी एक बाही दी कंद अंदरों कमदोर है एहे सुन सिंगा ने बड़ी मेंत नाल उस थां ते पत्थर तोड़ के मोरी जा मगोरा किता अते सिख फोज ते जी नाल किले अंदर 11 मार्च 1783 नू दाखल होई एहे मोरी वाली थां अज जवी मोरी गेट ना मशूर है सिंगा दी आमद तक बाश्या उस दे वजीर अमीर मुला काजी आदी अपने रिहाईशी अस्थाना ते ताड़े लाके लुक गए सिंगा नू तक इना दी हाल तो ना जंगली जानवरा वांग हो गई जिमें शेयर दी बढ़क सुन हो अपने अपने कुर्निया विचे जावार दे है सिख फोज ने लुके किसे बंदे ते त्याचार नहीं किता ते नाहीं किसे नू मारिया सरदार जसा सिंग रामगडियावी हिसार तो दासव हजार फोज लैके दिली पहूंच गया पर सरदार जसा सिंग अलु वालिया ते होर सरदारा ने इसनू पंजाबचों कर देता से लाल किले ते केसरी निशान चलोनी लाल किला सरकरन नाल जित दी खुशी दे रंजीत नगारे वजने शुरू हो गए सिंगा ने दिवाने आम चपैर पाई सतकुरंद तन वद किता ते किले तों हैदरी चंडा उतार के केसरी निशान साहिद चुला दता सिंगा ने सर्दार जसा सिंग अलू वालिये नू पादशा आके उस तक्त ते बठा दता जित ते शा जहान औरंग जेब अते उस उपरंत मुगल बाश्या बैठते सां इक सिंग नू अलू वालिये ते चौर करनली लादता इन जिसरदार कपूर सिंग दे कहे शब्द की इहता साधा पाथ्षा है पूरे हो गए जसा सिंग दी साखी शहीद रतन सिंग पंगू करता पंथ परकाश दोसो स्तारा तों दोसो ठारा पन्नाते यों बियान काता है साखी जसा सिंग की अब मैं देऊं सुनाए मंगत खात खाल से रलेओ पयो पंथ पाथ्षा है पर जसा सिंग रामगडिये ने विरोध किता दोहाँ पास्यां तो तलखी दे शब्द भी बोले गए जसा सिंग अलू वालिये तो प्रामा विचकार हो रहे गुसे वाड़ा महौल सहारया ना गया ते उसमें पंथवलनों बक्षिया एह वड़ा ओहदा त्याग देता इंज सिंगा ने मुगल राज ते कबजा करके जो कीमती समान हाथ आया उहो हत्या लिया जसा सिंग रामगडिये ने वड़ा काम एहे किता की जिस तक पत्थर दे टुकडे ते मुगल बाशा बैट हुकम कारदे सन उहो आपने बंदे लाके पुटवा लिया इहे टुकडा छे गुणा चार गुणा 0.75 फुट साइज दा पुट के गड़े ते लद अमरी सर लेयां दा आप जबी एहे पत्थर दा टुकडा हर मंदर साहे दिस रोवर्दी पर कर्मा ते स्थित बुंगा रामगडिया अंदर फर्ष विच जुड़ेया होया मजूद है एहे लाल रांगडा है आते इस विच पीले पीले टिमकने हाँ सरदार रामगडिया ने चार तोपां विकाबू कितिया इस तरह खालसे ने मुगल राज़ दिया जड़ा पुटिया श्री गुरु गोबिन सिंग जी ने जफर नाम में अंदर एहे शब्द औरंगजेव नू लिखे सान ए औरंगजेव मेरा खालसा तेरे कोट्स वारा हेठ ऐसी अग बालेगा कि मुगल पंजाब दे पाणिया दा कुट नहीं पी सकनगे सिख प्रती गुर्बानी वेवाखान अगाहा कूत राख पिच्छा फेरना मोडडा नानक सीज इवेहा वार बहुडना होवी जन्मड आ ते गती स्थान दी थां ते तिहास स्थापन दी थां ते प्रिवर्तन, शांती थांक शंगर्श 아ती पर्मप्रा दी थांक करांती दवाल सखौंदा है एहे वाल तकडियाज वलनों कम्जोरां ते हो रहे शोशन नू ठल पोंदा है गुरु जी दे करनी नाम में अंदर बोल हन तक्त दिल्ली पर बहेगी आप गुरादी फौज चवर्चु लेंगे सीज पर बड़ी करेंगे मौज गुरु दा खाल सा राज पाग दा पुख नहीं एहता गुरु दे गाड़ी मारगते चल्दा होया हर प्राणी लई सच सुतंतर ता सुख अते शांदाप जीवन चोउदा है एहता हले मी राज चोउदा है गुलाम मी राज नहीं परकाश विच ग्यानि ग्यान सिंग सिंगांदी सोच वारे लिख दे हां वाहन शिंगारे रहे, बाजते नगारे रहे, वैरी पूम डारे रहे, मूड युट ताज के संगते अबाद रहे, आवते परसाद रहे, बाड़े एहलाद बहे, तरम सो काज के गदियां अटल रहे, चौंकियां चल रहे, भुंगे चला चल रहे, सहत समाज के, लागते दिवान रहे, गावते सुजान रहे, चूलते निशान रहे, पंथ महाराज के बेगम समरु दा दिल्ली पहुंचना, सिखावलों दिल्ली ते काबज होन कारण मुगल हकूमत बड़ी पैपीट सी, बेगम समरु नू सेयानी ताकतवर अते उलजी तानी नू सुल जोन विच माहर समझ देयां हकूमत ने अपना दूत पेज ततकाल दिल्ली पहुंचन लिया इह सद्दे ते 12 मार्च 17 सुत्रासी नू दिल्ली आगई, शाह आलम ने इसनू सारी हालतों जानू कराया ते सिंगा नू एह मनोन लई कि ओहो दिल्ली चो चले जान लई जोर पौन ली किहा। बाश्या ने सुजा दिता कि सिंगा नू असी रोह तक अते करनाल दा इलाका प बादशादी पेशकश कि सिंग दिल्ली चाड़ जन असी नू रोह तक ते करनाल दा इलाका दे दियांगे। बगेल सिंग ने दुझे सदारानाल बैठ गालबात दुरान किहा। बेगम जी दिल्ली ते पकी तरह काबज होन ली साड़ा को इरादा नहीं। साड़ी पेली सिख फौज दा वड़ा हिस्सा दिल्ली चाड़ पंजाब चलिया जावेगा। दुर्जी सरदार बगेल सिंग चार हजार सिख सैन का नाल दिल्ली विच्छी रहेगा। दिल्ली विच्छ सिखा दे पवित्तर अस्थाना ते बगेल सिंग सत गुर्दवारे बना चौथी, सिख सैन का दे खर्चे ते गुर्द्वारें दे उसारी ते खर्चे लई, दिल्ली दे चुंगी वसूल चों, छे आनने एक रुपई विच्चों, एक रुपया बराबर सोड़ा आनने, सिंगा नू दिते जानगी पंजवई, सदार्ब गेल सिंग दा मुख दफ्तर सब्धी मंडी विखे होगेगा छेवी, सिख सैनिक मार्च 1783 तों, दसंबर 1783 तक अठ महिने दी, ठहर दोरान दिल्ली दे शैरे आनाल पैडा वरताओ नहीं कारनगे अते सत्मी, गुर्द्वारें जिव सारी वद तो वद इसे साल दसंबर तक मुकम्मल कार सिंग दली शाड जानगी बेगम समरू सारी गालबात उपरांत बाच्शा कोल गई, अते जियों ही उसने सिंगा दिया लिखत मंगा उस पास पेश कितिया ता शा आलम ने ननू पड़े आते त्यों ही मंजूर कारके हेट दस्थखत क्यार दते गल की, मर्दा की नहीं कारदा अज इस पाग जिस मापती असी एथी ही कारदे हां वाहिकुर्जी का खालसा, वाहिकुर्जी की फते